अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज मैं आपको जीके की वर्कशीट टू बी एक्सप्लेन करूँगी। इस वर्कशीट में आपको तमाम काम उर्दू ग्रामर का दिया गया है। सबसे पहले उर्दू की कॉपी में आप ग्रामर का पोर्शन ओपन करेंगे, उस पोर्शन में आप अल्फाज करेंगे। इंग्लिश में जो वर्ड्स अपोजिट होते हैं उसको उर्दू में अल्फाज कहते हैं, यानी हर अल्फाज का उलट। ये तमाम अल्फाज आप कॉपी में कर लीजिएगा। इसके बाद आप वाहिद जमा कीजिएगा। जो इंग्लिश में सिंगुलर प्लूरल होते हैं उसको उर्दू में वाहिद जमा कहते हैं, यानी किसी भी एक काम या ए, एक चीज़ को वाहिद कहते हैं और अगर बहुत सारे हों तो उसको जमा कहते हैं। तो ये वाहिद जमा आप जीके की कॉपी में कर लीजिएगा। इसके बाद आप मुज़क्कर मुअन्नस कीजिएगा। इसके बाद आप कुरानी दुआएँ कीजिएगा। ये कुरानी दुआएँ आपको कॉपी में करनी है। इल्म में इज़ाफ़े की दुआ और सबक आसानी से याद होने की दुआ। कुरानी दुआएँ का तर्जुमा आप सफ़ा नंबर ट्वेंटी सेवन में से देखकर कॉपी में करेंगे। बुक के पेज नंबर ट्वेंटी सेवन में आपको पहली और दूसरी जो कुरानी दुआएँ दी गई हैं, सबसे पहले आप कॉपी में कुरानी दुआएँ की हेडिंग लिखिएगा। इसके बाद नंबर वन हेडिंग लिखिएगा, इल्म में इज़ाफ़े की दुआ। इसके बाद उसका तर्जुमा लिख लीजिएगा। ये आपको दुआ अरबी लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इसी तरह नंबर टू की हेडिंग डालिएगा, सबक आसानी से याद होने की दुआ, फिर इसका तर्जुमा लिख लीजिएगा। नेक्स्ट वर्कशीट में आपको अहादीस नबी लिखनी है। सफ़ा नंबर ट्वेंटी एट में से देखकर हदीस नंबर वन और हदीस नंबर टू आपको कॉपी में लिखनी है। सफ़ा नंबर ट्वेंटी एट में आपको जो हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी गई हैं, इसकी आप हेडिंग हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हेडिंग आप अपनी कॉपी में डालिएगा। इसके बाद नंबर वन हेडिंग लिखिएगा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया। इसके बाद आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इसका तर्जुमा लिख दीजिएगा, आमाल का दारोमदार नियतों पर है। इसी तरह टू की हेडिंग लिखिएगा, नमाज दीन का सुतून है। इसके बाद आपको वर्कशीट में फ़ेल की तारीफ़ दी गई है। फ़ेल वो कलमा है जिससे माजी, हाल या मुस्तकबिल में किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए। कोई भी काम जो आपने पहले किया है या जो अब कर रहे हैं या जो आगे करेंगे, वो तमाम काम आपके फ़ेल कहलाएंगे। मसलन पढ़ा, लिखा, उठा, यानी ये काम पहले हो चुका है तो ये कहलाएगा ज़माना माजी। इसके बाद पढ़ता है, लिखता है, उठता है, ये तमाम काम अभी इसका मतलब हो रहे हैं तो ये कहलाएगा ज़माना हाल। पढ़ेगा, लिखेगा, उठेगा, यानी कि ये काम करेंगे तो ये कहलाएगा ज़माना मुस्तकबिल। इसके बाद आपको वर्कशीट में दरख्वास्त दी गई है। ये दरख्वास्त आपको कॉपी में लिखनी है। आप कॉपी में ऊपर दरख्वास्त की हेडिंग लिखिएगा, इसके बाद सवाल लिखिएगा, अपने स्कूल के प्रिंसिपल के नाम आधी फ़ीस माफ़ करवाने की दरख्वास्त लिखें। आपको कॉपी में इस तरह से दरख्वास्त लिखनी है। मैंने यहाँ पे जिस तरह से लिखा है तो ये मेरी वर्कशीट बड़ी है, ठीक है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, यहाँ पे लाइन ड्रॉ की है और एक फिंगर का गैप दिया है। It means आपको अपनी कॉपी में लाइन ड्रॉ करने के बाद एक फिंगर का गैप दीजिएगा और यहाँ पे लिखिएगा बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहिबा, कॉमा लगाइएगा, Faizan Academy school comma Karachi। इसके नीचे लाइन के बराबर में से लिखिएगा जनाब आलिया। आलिया के नीचे से लिखिएगा गुजारिश ये है कि मैं आपके स्कूल की जमात सोम की तालिब इल्म हूँ। मेरे वालिद एक फैक्ट्री में काम करते हैं और इनकी तनख्वाह बहुत कम है, जिसकी वजह से वो स्कूल की पूरी फ़ीस अदा नहीं कर सकते हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरी फ़ीस आधी कर दीजिए ताकि मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकूँ। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी दरख्वास्त मंजूर करके शुक्रिया का मौका देंगे। इसके नीचे आप लिखिएगा ऐन नवाजिश होगी फ़कत आपकी फर्मा बरदार शागिर्दा। अलिफ बेजीम की जगह आप अपना नाम लिखिएगा और यहाँ पर इसी तरह आप तारीख़ लिख दीजिएगा।